कि आपका फीवरिबल कलर कौन सा है जो आपको धन का आकर्षिन केंदर बना देगा। कौने सा है आपका अला की कलर। और उसको कैसे यूज़ करना है। अपनी लाइफ में कहां कहां उस कलर को आप लगा सकते हैं। मैं आपको सिखाऊंगे आपकी जनम कुर्ली में आप अपने धन की ग्रह को कैसे देखें और कैसे उसे मजबूत करें तो चलिए शुरू करते हैं ग्रहों की बात गुरुमा के साथ आपका जो लखी कलर है आपके राशी के अनुसार अगर आप इसको यूज करते हो और सही घंग से यूज करते हैं तो यह डेली बेसिस पे आपको इक पॉजिटिव एनरजी देता है अगर आपकी राशी व्रश्चिक राशी है यानि इसकौर्टियो राशी है या फिर आपका नाम का प्रथम अक्षर इन किसी अक्षर में से शिरू होता है तो आपके लिए जो फीवरिबल कलर है वो है ब्लाड रैड यानि कि जो लाल होता है एकदम ब्राइट रैड होता है तो आपके लिए बहुत फेवरिबल है इसको अपने shades के साथ यानि कि लाल के जितने भी रंग को आप प्रयोग करेंगे जितने भी shades को आप यूज करेंगे आपके लिए बहुत भागिशा लिए अब मैं आपको बताने जा रहे हूँ आपके lucky color को आपके favorable color को आपको कहा कहा यूज करता है आप इस color को देली कपड़े जो पहनते हैं उसमें यूज कर सकते हैं जितना जादा आप अपना favorable lucky color यूज करेंगे उतना जादा वो आपको benefit करेगा धन को आपके और आखरशित करेगा आप चाहे तो इसको अपने wall colors में भी यूज कर सकते हैं उसके अंदर भी इन colors को आप आड कर सकते हैं जो टेल्स है चेर्स है जो उसकी जो अपॉर हैश्री निता जो प्वाहस्त्री है उसका जो कपड़ा है उसमें आप यूज कर सकते हैं यह आपको बहुत benefit करेंगाillions are बहुत है को या शॉप है उसमें भी आपका ज़ brightly जितना यूज करेंगे, वो उतना आपको अच्छी वाइब्रेशन लेकर के आएगा, साथ ही आपके जो सोने वाली बैचीट है, यह बहुत ज़रूरी होते हैं, आप जिस कलर पे सो रहे हैं, वो आपको उसी तरीके से वो जो कलर है वो आपको एफेक्ट करता है, आपके चक्र ज़र को भी को भी करता है, तो इसलिए आप उस कलर को अपने बैचीट में वी यूस कर सकते हैं, आप उसेपनी मुवाईर की वॉल पेपर, में भी यूस कर सकते हैं, क्योंकि जितना लखी कलर को देखोगे, उतना लक् !" ब fulfillment कर सकते हैं, अपने लखी कलर का आपको अपने अ को ही आप चोईस करें हां बस यह मत समझेगा कि गुरुमा ने हमको बता दिया है तो हम बस यह तीन उपाई करके घर पे बैठ जाए और धन हमारी और खूब चलके आता जाएगा देखो मेहनत तो आपको करनी है करम तो प्रधान है ही इस करम भूमी में लेकिन हां जो मेहनत अफल आपको मिलने लगता है अगर आपको लगता है कि गुरुमा बहुत उपाई कर लिए हैं ठक गए हैं समझ नहीं आता क्या करें तो बिलकुल मत परिशान होई है आपकी गुरुमा हमेशा आपके साथ है जिन लोगों के पास धनकी कमी है उनके लिए हम फ्री जंदा दर लगाते हैं आपको किसी भी गुरु बार सुभे 11 बजे से 2 बजे तक आकर के हमसे मुलाकात कर सकते हैं एक रुप्या हम उसमें चार्ज नहीं करते हैं आपको फ्री उपाई बताएंगे आपकी गुल्ली देखेंगे आपको परामश देंगे जिसके गुल्ली भी नहीं है उ आपको धन की समस्या नहीं है घर बैठे बैठे उपाई लेना चाहते हो फिर भी चिंता मत करो वीडियो कॉल अपॉइंटमेंट आपको करा सकते हैं जो नंबर आपके पास हमारी संस्था की फ्लाश हो रहे हैं हमारे मंदिर के फ्लाश हो रहे हैं उस पर आप कॉल कीजिए और वहां से सारी information लेके आपको automatically जो appointment है वीडियो कॉल का वो बुक कर सकते हैं क्या लगता है आपको उपाई काम करते हैं या आपको लगता है यह सारी चीजे सुपरस्टिशन हैं अंधविश्वास हैं तो चलो किसी से मिलवाती हो जिन्होंने उपाई किये हैं और उनको उ मैं आपसे contact किया था और आपने मुझे कुछ रख्यंधारण करने के लिए दिए जिपने एक मीलम है एक मुगा है एक American diamond है तो इन रिंग्स को पहनने के बाद हाँ कुछ positivity मेरी life में आई थी उस समय मैं एक court case में फस्रा हुआ था और chances बन रहे थे कि मैं arrest हो सकता था arrest उस case में जो की एक ऐसा case था जिसमें फेक F.I.R. दर्फ होई थी आपने बताया था कि arrest होने के chances हैं लेकिन आई थिंक आपने जो stones कहना है थे उनसे मैं अभी तद बचा हुआ हूँ और 2020 में सभी के काम डाउन हो गए थे लेकिन fortunately हमारा जो business का carrier का supply chain management का ये बहुत जादा जिसकी वज़े से मुझे बाकी लोगों की तरह काम नहीं छोड़ना पड़ा था हमारा काम बढ़ गया था हमारा काम बढ़ गया था हमारा काम बढ़ा है इंक्रीमेंट भी हुए है तो इसके लावा मैंने फिलाल अभी ancestral property है एक पिताजी की तरफ से मिली हुए है वहां मुझे लगता है आपकी एक रपास हुआ जनमकुली के घ्रह अब मैं आपको आपकी जनमकुली देखना सिखाके हूं जिसमें आप अपने धन की स्थिति को समझ सकते हैं आप सब के पास अपनी जनमकुली तो होगी ही तो जो उसका लगन चार्ट होता है जहां पे लगन दि व्यक्ति का अच्छा है तो उसको भन की कमी नहीं होती है उसके पास हर सुख सुविधा होते है उसको कहीं से भी एक लग्शूरियस लाइफ मिल जाए जाहें ऐसा व्यक्ति किसी भी गरीब घर में जनम ले लेकिन धीरे-धीरे करके उसके जीवन में यह सारे सुख आपकी जनमकुंडी में शुक्र लिखा है वो शुक्र देख लीजिए कहां बैठे है जो आपको दिखा रही हूं टेबल उस टेबल को ध्याद से देख लो शुक्र इन घर में या इन राशी में बैठे नहीं होने चाहें सबसे पहला तो important चीज़ आपको देखनी है आपका परिशान रहेगी, अगर उच्च का है, 12 नंबर में बैठा है, 12 नंबर राशी में है, मुहीन राशी में, तो समझ लीजे, यह बहुत अच्छा है, धनल की स्तिती हमेशा अच्छी बनी रहेगी, और भी शुक्र के जो अच्छे घर होते हैं, जो अच्छी राशी होती है, जो मित्र घर होते हैं, वो सम में आपको इस टेबल में दिखा रहे हूं, आप इसको देख के समझ सकते हैं, अब आपने अपना शुक्र देखना है, और शुक्र देखना है कौन से नंबर में है, अब इस टेबल से मैच कर लीजे, कि आपको पता चल जाए कि आपका शुक्र बहुत जरूरी है वो है बुद्ध हमारी वैपार का कारक है बुद्ध लक्षमी का कारक है बुद्ध बुद्धी का कारक है वाली का कारक है अगर आपके जीवन में धन की कमी है तो बुद्ध के स्तिती देखने भी बहुत जरूरी है तो अब अपनी गुल्ली में बुद्ध इस्तिती देखिए कि कौन सी राशी में बैठा है बद 12 नंबर राशी में नहीं होना चाहिए जहां मीन राशी है 12 नंबर लिखा है अगर आपका बुद्ध वहां है तो पक्का भाईया गड़बर है फिर तो आपको उसको फीक करना पड़ेगा आप 6 नंबर राशी में बैठ है तो आपके लिए अच्छा है और इसके लिए बुद्ध अच्छा है या नहीं कौन से नंबर आपकी राशी में बैठा है वो टेबल देखिए और उस टेबल का स्क्रीन शॉट भी आप ले सकते हैं देख करके आप अनुमान लगा लिजे कि आपके लिए एक मंदिर को चल मेरी जितने भी भक्त हैं जब उनको आर्थिक दिक्कत आती है तो वही सजेस्ट करते हूं आप लोगों के लिए जो हमने नोगरे का लॉखिट बनाया है जिसे हम सर्मनो कामना सिधी लॉखिट कहते हैं उसमें भी हमने एक करकोरी लगाई है तो कि माता लक्षमी को करकोरी करें यसे बहुत प्रिया है और जब हम इस कर्पालि को माता लक्षमी की जो श्रीज सूप्रत का मिर्य बहुतुत करते हैं तो तब उसका प्रव्त अपको कई गुना होगर के मिलता है है और चितने भी लोगों हर आज तक सर जामने सिधी लॉकिट पहणा है उनके आर्थिक समस्या जरूर दूर हुए है अगर आपको धन संबंदी ऐसी समस्या है तो आप श्री सुपकारोजाना पाठ करें और चाहे तो हमारी गुर्मा अब बात करते हैं तीसरे ग्रेकी अगर आपका अच्छा होगा तो आपके लाइफ में कहीं न कहीं से आपको एक अच्छा जीवन दिला ही देगा मां संबंदी में लोगों के बीच में आपकी धाब जमेगी आप जहाँ जाएंगे लोग आपको एक अच्छा इंसान समझेंगे एक संबंदी समझेंगी आपकी मान प्रतिष्ठा तो बढ़ेगी, साथ में धन व्यवस्ता भी बढ़ेगी क्योंकि आज के इस कल्यूप में जिसके पास धन है, उसके पास नाम भी है उसके पास पैसा है, उसके पास लोग भी है, उसका एक अच्छा सोशल सरकल भी तो ब्रहस्पती अगर अच्छे होंगे, तो धन के रस्ते भी बनाएंगे, नाम भी देंगे, सम्मान भी देंगे अब आपने देखना है अपनी जनम कुड़ी में ब्रहस्पती कौन इसी राशी में बैठा है अगर 10 नमबर राशी में बैठा है मतलब कि नीचका है नीचका है तो बिल्कुल खराब हो गया आपको हमेश्या सम्मान में नहीं मिलेगा और धन से भी तंग रहेंगे अगर आपका जो प्रहस्पती ग्रह है वो अच्छे जगें बैठा है यानि कि चार नमबर राशी में बैठा है, करक राशी में बैठा है, तो उच्छ का है, अच्छे फल देगा, अपनी ही राशी में बैठा है, धनू में बैठा है, मीन में बैठा है, यानि नो नमबर में है, बारा नमबर में है, तो भी अच्छे फल देगा, बाकि आपकी कौन आपको स्टेबल से डाली कर सकते हैं अब ये तो मैंने आपको बेसिक बता दिया वैसे बहुत सारी चीज़े और देखी जाती है धन की स्टिती के लिए लेकिन एक बेसिक आईडिया मैंने आपको दे दिया है अब इसमें माली जी कोई ग्रह आपका किसी कुरूर ग्रह के साथ बैठा है तो उसका प्रभाव कम हो जाएगा किसी ग्रह की दृष्टी उस पर पढ़ रही है लाहू की तू परिशान कर रहे है तब भी दिक्कत आती है लेकिन फिर भी मोटा मोटा इससे आप अंकलन कर सकते हैं कि आपके धर की स्टिती जीवन भर कैसी रहेगी और कैसे इस खर किस चीज के लिए होता है वो भी मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रही है अब इसमें धन के लिए दूसरा घर और एक आदश घर यानि कि ग्यारवा घर यह बहुत इंपोर्टेंट है यानि कि अगर दो नंबर घर में कोई अच्छा घर है तो फल देगा आपकी 11 नंबर घ तो आपको फल देगा या तीनों मेंसे जो मैंने आपको बताए है शुक्र बुद्ध और ब्रस्पति अगर यह बैठे है दोरों में से किसी भी घर में और अच्छे उच्छो के बैठे है तो धन की स्थिति जीवन बर बहुर अच्छी रहे अब आपने अपने दृतिय अवेश की स्थिति भी देखी जाती है यानि कि उस भाव का जो स्वामी है उसकी स्थिति क्या है उसके हजाब से भी हम देखते हैं लेकिन इससे आपको आइडिया लगया होगा कि आपके घर धन के कैसे है एक और रूम समझ लो एक आदिश भाव में कहते हैं जो भी ग्रह पैथा हो चाहें वो नीच हो चाहें वो ख्रूर हो भी अच्छा परिणाम देने लगता है लेकिन यह अदूरा तралय कि अडीर मेरी मेरी मेरत का मिलना चाहिए यह नहीं मिल रहा है तो मैं आपको इन तीनों ग्रह को अच्छा करने के उसके बार एक बार आकर कि या तु बुरुमा से तिली में मिलना उसके फोन कर लेना वीडियो को लपॉइंट में लेना मैं आपको आगे क्या करना है वो बताओं और शुक्र करें अच्छा नहीं है आपको पता चल गया है नीच राशियों में बैथा है या शत्रू राशी मे क्या करेंगे शुक्र को अच्छा करो बल्वान करने के लिए क्या करो उसके लिए आपको रोजाना पर्फ्यूम का यूज करना है नाच्छल इत्र या पर्फ्यूम आप लगाना शुरू करें अब यह मत कहना कि गुरुमा में अच्छा नहीं लगता अरे आपको नहीं कि आपको लगाना है. अछा सा पुई प्लोरल सेंट आपको लगाना है. पोफ्यूम लगा सकते हो, अब जिसमें फूलों की खुश्बों और जितना नैच्रिल हो इतने अच्या है. इतन भी आप रयोग कर सकते आपने राशी अनुसार भी आप पॉफ्यूम का यूज़ कर सकते हैं, वो में आपको आने वाले कुछ वीडियो में आपको कौन ऐसा फेवरिबल आपके लिए पॉफ्यूम है, आपकी राशी के हिसाब से पो बताऊंगे, लेकिन आप शुक्रुप अच्छा करने के लिए दूसरा है आपको अपने नहाने की पानी की जो पाल्टी है, उसके अंदर जो बड़ी इलाइची रहती है, काली रंगी, वो आपने डाले है, उसे डाल करके आप रोजाना स्दान करूं, और उसके बाद आप उसको किसी मिट्टी में भैक देना, ना तो डस्पिन में भैकन नाली में घिराना, आप उस इलाइची को मिट्टी में देजिए, तो मिट्टी में डाल दीजै, रख दीजिए, फेक दीजै, लकिन डस्पिन या नाली में मत फेकना, इससे रोजाना स्नान करोगे, आप देखो कि 21 वीतर भीतर आपको शुक्र आपको अच्छा फल देने ल अब मालो आपका बुद्ध रहा अच्छा नहीं है आपको पता चला नीच राशी में है या शत्रु राशी में है ऐसी स्तिती में आपने क्या करना है आपने रात के समय हरे मुंग की दाल साबुत लेके आने है उसको भिगोना है एक मुठ्वी और भिगोने के बार जब वो सुभे के समय अपने खाने से पहले उसे पक्षियों में या कबूत्रों के बीच में डाल दीजीए उसरा उपाई करना है आपके आसपास जो भी माता का मंदिर हो देवी मा का मंदिर हो वहां सीवा करू difference जो आप कर सको वहां सीवा दो आप देखोगे आपके बुद्ध ग् अच्छा नहीं है तो उसके लिए क करेंगे? उसके लिए आपने किसी गुरु को जहां पर के वैदिक शिक्षा दी जाती हो, जहां बच्चों को धरम सिखाया जाता हो, अच्छा ज्यान दिया जाता हो, वहाँ कुछ भी सेवा करनी है या दान करना है वहाँ दान करने से भ्रहसपती बहुत प्रसन होगे आपको अच्छे फल देंगे दूसरा आपको करना है भ्रहसपती के लिए आपने अपना जो पूझा घर है जो मंदिर है या मंदिर का कमरा है उसे खुद साफ करना है और रोजाना साफ करना है, और जितना साफ करोगे, जितना अच्छा रखोगे रोजाना, आपकी प्रहिस्पति उतने प्रसंद होते चाहें. अब एक मिस्टेक आप हमीशा करते हैं, उपाय तो खुब करते रहते हो, कहते हो लगते नहीं, अरे भईया उपाय करते हो तो प्रार्थना भी तो किया करू, भगवान को ये भी तो बताओ, प्रभु मुझे ये चाहिए, कल्यूग में तो माता, अगर उसके सामने रो नहीं, तो जो भी दोते ही तिलाती, तो आपको अपने परमपिता, परमेश्वर, अपने ईश्वर, अपने देलता को बताना तो पड़ेगा, कि प्रभु इस हेतों हम ये उपाय कर रहे हैं, तो आप सभी उपाय करते समय प्रार्थना अवश्य कर, अपने इष्ट से, उस देवी देवता से जिसके लिए आप कर रहें उनसे टार्थना करोगे वो प्रार्थना में इतनी शक्ति इतना भाव होता है कि वो उन तक जरूर पहुंचेगा और वो विवश हो जाएंगे कि वो आपको फल दे आज के लिए यही समाप्त करते हैं कि जो उपाई बताए हैं इसको जरूर असमाई और फिर देखें सनातन हिंदु धर में कितनी शक्ति है जै शरी देव जै श्री श्री उश्राव झाल झाल झाल